नमस्कार, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद बिहार पटना में आपका स्वागत है। आज हम द्विपद प्रमेय के बारे में जानेंगे कि द्विपद प्रमेय क्या है, क्या इसका स्टेटमेंट है और उसे हम किस प्रकार से सत्यापित करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके स्टेटमेंट को जानते हैं कि क्या स्टेटमेंट द्विपद प्रमेय के लिए है। इसे आप कथन कह सकते हैं। किसी भी धनात्मक पूर्णांक संख्या के लिए, पॉजिटिव इंटीजर के लिए, for any positive integer, any positive integer, मतलब आप किसी भी धनात्मक धनात्मक पूर्णांक की बात कर सकते हैं। किसी भी धनात्मक पूर्णांक में एक स्टेटमेंट दिया गया जिस स्टेटमेंट को हम द्विपद प्रमेय कहते हैं। अब स्टेटमेंट क्या है? A plus B का power n equals to n C zero, a का पावर n, b का power zero, n C one, a का पावर, सॉरी प्लस लिखा गया, एन सी वन, ए का power n minus one, B का power one, n C two, a का power n minus two, b square plus n C three, a का power n minus three b cube plus S one n C n b का पावर एन। और आप ए भी इंक्लूड कर सकते हैं, ए का पावर जीरो। ए का पावर जीरो का मीन्स वन होता है, इसलिए हम कभी नहीं भी लिखते हैं और जनरली बुक में नहीं लिखा हुआ रहता है। आप इसे वन, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ही डाटा होगा, और यहाँ ए का पावर जीरो भी आपका वन है तो वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो n C n plus into B का पावर एन बचेगा। तो अब देखिए, इसे हम समेशन है तो आप इसे समेशन के रूप में भी इस थ्योरम्स को लिख सकते हैं। हम कैसे समेशन लेते हैं?
N C R, A का पावर आप एनालिसिस करेंगे, जैसे फर्स्ट टर्म देख रहे हैं ए का पावर एन है तो एन माइनस जीरो है तो एन हो गया। ये फर्स्ट टर्म, सेकेंड टर्म इसका एन है और यहां आर के पोजीशन पर वन है तो एन माइनस वन पावर है। यहां देख रहे हैं कि एन सी टू है तो इसका पावर एन माइनस टू है, एन सी थ्री है तो इसका पावर एन माइनस थ्री है। तो हम इसे एन माइनस आर लिखते हैं, दोनों का डिफरेंस। और अगर बी को देखा जाए तो जीरो है तो बी का पावर जीरो, वन तो बी का पावर वन, ये आर के भी इक्वल है, एन सी आर, आर से कंपेयर कर रहे हैं तो यहां टू है तो टू, थ्री है तो थ्री। तो इस प्रकार से हम करते हैं बी का पावर are, where are की जो वैल्यू है वो जीरो से शुरू हो रहा है और अप टू ये एन तक जा रहा है। तो ये आप इसे समेशन के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं इस बाइनोमियल एक्सपेंशन को, या आप उसे कह लें द्विपद प्रमेय को इस प्रकार से आप एक्सपेंशन के रूप में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो स्टेटमेंट, या तो ये पूरी स्टेटमेंट याद रखें या इस प्रकार से भी आप स्टेटमेंट याद रख सकते हैं। अब इसके प्रूफ की बात करते हैं। प्रूफ में देख रहे हैं कि यहां एन है, एन एक पॉजिटिव इंटीजर है। मैथमेटिक्स में क्लास इलेवेंथ में एक चैप्टर पढ़ना है, उस चैप्टर का नाम है प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन। उस चैप्टर में हम स्टूडेंट ये बताते हैं या उस मैथमेटिकल इंडक्शन तभी अप्लाई करते हैं जबकि यहां नेचुरल नंबर से रिलेटेड स्टेटमेंट दिया हुआ हो। अब यह स्टेटमेंट नेचुरल नंबर से रिलेटेड स्टेटमेंट ट्रिगोनोमेट्री का भी हो सकता है, कैलकुलस का भी हो सकता है, एल्जेब्रा का भी हो सकता है, मतलब मैथमेटिक्स के किसी भी ब्रांच में हो सकता है। तो आप मैथमेटिक्स के किसी भी ब्रांच में नेचुरल नंबर से रिलेटेड स्टेटमेंट अगर देखते हैं तो आप मैथमेटिकल इंडक्शन मेथड का प्रयोग कर सकते हैं, गणितीय आगमन सिद्धांत। तो गणितीय आगमन सिद्धांत का प्रयोग करके आप उसका प्रूफ कर सकते हैं। तो इस द्विपद प्रमेय का जो प्रूफ है, इसका जो कथन का स्टेटमेंट चेक करेंगे वो हम लोग प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन का प्रयोग करके करेंगे, मींस गणितीय आगमन सिद्धांत का मेथड से करेंगे। मेथड का नाम हो गया गणितीय आगमन सिद्धांत। तो गणितीय आगमन सिद्धांत के लिए ये पूरे कथन को हम पीएन के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। ये प्रोपोजिशन ऑफ नेचुरल नंबर कहलाता है पीएन। तो हमारे पास में पीएन है ए प्लस बी का पावर एन, N C zero A का पावर एन बी का power zero, N C one A का power n minus one B का power one, N C two A का power n minus two B square, N C three plus में ए का power n minus three B cube और plus S on N C n A का पावर जीरो और बी का पावर एन। अब इस स्टेटमेंट को प्रूफ करने के लिए हमने इसे पी एन प्रोपोजिशन बनाया। अब n इक्वल्स टू वन, ध्यान रखेंगे स्टूडेंट, अगर आपने आगमन सिद्धांत का आपने प्रयोग किया तब उसमें तीन स्टेप में उसके वर्क को किए जाते हैं। पहला स्टेप है कि n इक्वल्स टू वन के लिए स्टेटमेंट को सिद्ध करेंगे कि n इक्वल टू वन के लिए स्टेटमेंट सही है। सेकंड स्टेप इसका है कि आप n इक्वल टू k के लिए इस स्टेटमेंट को सही मान लेंगे। और तीसरे स्टेप आप इसका कह सकते हैं कि n equal to k plus one का के लिए यह स्टेटमेंट सही है और n equal to k plus one के स्टेटमेंट को चेक करने के लिए आप पीके के स्टेटमेंट का प्रयोग कर सकते हैं। तो पहले स्टेप में हम आते हैं कि n इक्वल टू k के लिए देखते हैं कि यह पूरा का पूरा स्टेटमेंट सही है या नहीं है। तो फर्स्ट स्टेप है for n equals to one, n equals to one इसका अर्थ है कि इसके एलएचएस में भी आप n इक्वल टू वन रखेंगे और आरएचएस में भी n इक्वल टू वन रखेंगे और देखेंगे कि क्या इसका एलएचएस और आरएचएस बायां पक्ष और दाहिना पक्ष दोनों बराबर है या नहीं है। तो इसका एलएचएस हमारे पास फाइंड आउट होता है a प्लस बी का पावर वन, a प्लस बी का पावर वन, तो पावर वन है, घात एक है, तो finally a, a plus B हो जाएगा। आरएचएस, आरएचएस रखने में, में रखने में कुछ कॉन्सेप्ट की बातें आती है। कॉम्बिनेशन में को हम लोग NCR, number of combination of को रिप्रेजेंट करने के लिए, जिसमें at a time R thing का प्रयोग किया जाए और टोटल थिंग्स एन है को हम लोग एनसीआर के द्वारा रिप्रेजेंट करते हैं। और एनसीआर का जो वैल्यूज होता है वो factorial n divided by factorial r n minus r factorial होता है। और इसकी शर्त भी है कि n की value always greater than equal to r होगा, यह शर्त है, यही कॉम्बिनेशन है।
तो आर थिंग्स का सिलेक्शन एन थिंग्स में, एन डिफरेंट थिंग्स में एट ए टाइम आप करेंगे, जिसको हम एनसीआर कहते हैं, और एन की वैल्यू ऑलवेज जो है greater than equal to R होता है। अब यहाँ ध्यान देने की बात है कि कहाँ कहाँ आप एन इक्वल टू, चूँकि इसमें एन इक्वल टू वन रखने जा रहे हैं तो एन इक्वल टू वन रखेंगे। चलिए वन सी जीरो, ए का पावर एन, बी का पावर जीरो, यहाँ तो जीरो है और ये एन का पोजीशन पर वन है तो जीरो से वन बड़ा है, इसलिए करेक्ट है। आगे बढ़िए, वहाँ एन के पोजीशन पर वन रखें, वन सी वन, सॉरी यहाँ भी एन के पोजीशन पर आप वन रखेंगे और यहाँ भी आपने रखा वन माइनस वन और बी का पावर वन। यहाँ भी एन और आर, माने एन इक्वल टू, यहाँ से कंपेयर करेंगे, एन इक्वल टू वन है और आर इक्वल टू भी वन है, माने एन और आर बराबर है, स्टेटमेंट में बराबर है। लेकिन जब इसके थर्ड स्टेप में जाएँगे तो यहाँ वन सी टू हो जाता है, मतलब अगर आप इसकी कंपेयर करेंगे इसके डिफिनेशन से तो एन इक्वल टू वन और आर इक्वल टू टू हो जाता है। मींस कह सकते हैं कि are greater than two N हो जाता है, जो कि कॉम्बिनेशन के लिए पॉसिबल नहीं है। ये स्टेटमेंट कॉम्बिनेशन के लिए पॉसिबल नहीं है, इसलिए आप सिर्फ इसके दो टर्म में ही एन इक्वल टू वन रखेंगे, इसके बाद पॉसिबल नहीं है। तो आप इसके रिजल्ट को देखें क्या आ गया, वन सी वन। अगर यहाँ से इसका प्रयोग करेंगे वन सी जीरो का प्रयोग, तो आप इसका अर्थ निकाल सकते हैं कि क्या होगा। वन सी जीरो है, ये कंपेयर करेंगे एन के पोजीशन पर वन, are के पोजीशन पर जीरो, तो यहाँ से वन फैक्टोरियल, एन फैक्टोरियल के जगह पर वन रखे, आर के जगह पर आप जीरो फैक्टोरियल और वन माइनस जीरो फैक्टोरियल, ये वन फैक्टोरियल का मीनिंग हो गया स्टूडेंट वन, फैक्टोरियल जीरो भी आपका वन होता है, और फिर वन माइनस जीरो वन हुआ, वन फैक्टोरियल मीन्स वन, माने वन बाई वन फाइनली वन। याद रखने की बात है कि फैक्टोरियल जीरो भी वन होगा और फैक्टोरियल वन का भी मीनिंग आपका वन होगा। ये <clears throat> आप ये सब इंपॉर्टेंट बातें हैं, आप इसे नोट भी करते जाएँगे। तो फाइनली आप इसे भी फाइंड करेंगे वन सी वन सी वन को, तो उसकी भी वैल्यू वन आएगी। तो ये वन हो गया, ए का पावर वन का मतलब ए ही है और बी का पावर जीरो का मतलब वन है। वन सी वन की वैल्यू वन हो गई, ए का पावर जीरो का मतलब वन है, बी का पावर वन का मतलब बी है, तो फाइनली ए प्लस बी हो गया।
तो एलएचएस और आरएचएस दोनों ए प्लस बी हैं। एलएचएस बराबर हमारे पास फाइनल आरएचएस आ गए, इसलिए हम कहेंगे कि यह कथन वन के लिए सही है। वन के लिए माने P1 सत्य है। ये इंडक्शन का, मैथमेटिकल इंडक्शन का फर्स्ट स्टेप कहलाता है स्टूडेंट। आप नेक्स्ट में क्या करेंगे, सेकेंड स्टेप के लिए आप बहुत सारे राइटरों ने सेकेंड स्टेप और थर्ड स्टेप को कंबाइंड करके भी लिखे हैं, तो आप उससे कंफ्यूज नहीं होंगे। तो सेकेंड पार्ट में आप करेंगे क्या कि P equals to K के लिए आप स्टेटमेंट को सही मानेंगे। माना कि, माना कि P के सत्य है, P के सत्य है, मान लेंगे कि P के सत्य है, तो हमारे पास P के फाइनली आ जाएगा। N के पोजीशन पर आप K रख दें, इस स्टेटमेंट में n के पोजीशन पर सभी जगह पर K रख दें, तो यह स्टेटमेंट हो जाएगा a plus B का पावर k बराबर के सी जीरो, ए का पावर k, B का पावर जीरो, के सी वन, यहां, यहां जो k देख रहे हैं ना, के सी जीरो, के सी वन, ये वैल्यू भी बढ़ेगा zero one two three, B के पावर की तरह, ए का power k minus one B, K C two, A का power k minus two B square, या आप ऊपर वाले टर्म से के के रखते चले जाएंगे, एन के पोजीशन पर के रख दिए, के माइनस वन, यहां देख रहे हैं ना कि एन के पोजीशन पर के रख दिए, तो के सी टू, ए का power k minus two B square, S on कर देते हैं, फाइनल आ जाएगा के सी के, ए का पावर जीरो, बी का पावर के। अब इस स्टेटमेंट को हम सत्य मान लेते हैं। अब इसी स्टेटमेंट का प्रयोग करके आप इसे स्टेप टू में भी रखें, तो इसी स्टेटमेंट का प्रयोग करके हमें यह दिखाना होगा, यह सत्यापित करना होगा कि यह statement n equals to k plus one के लिए सही है। मतलब नेक्स्ट हम जब स्टेप लेंगे तो वहां n equals to k plus one लेंगे। For n equals to k plus one, तो k plus one के लिए स्टेटमेंट अब साबित करते हैं।
अब हमारे पास एलएचएस में आप n equals to k plus one रखेंगे तो फाइनल रिजल्ट हमारे पास में आ जाएगा a plus B का पावर k plus one. अब a plus B का पावर k plus one तो पी के है ना, k पर जो कथन है उसे हम सत्य मान चुके हैं, तो आप उस स्टेटमेंट का अब आप प्रयोग कर सकते हैं। मतलब इसे हम a plus B into A plus B का पावर k के रूप में तोड़ते हैं। अब a plus B का पावर k, आप p कथन जो हमने सही माना k के लिए उसका प्रयोग आप कर दें, माने a plus B का पावर k का आप यहां वैल्यूज को रखें, जो विस्तार है उस विस्तार को रखें। तो के सी जीरो, ए का पावर k, बी का पावर जीरो, के सी वन, ए का power k minus one, B का पावर वन, के सी टू, ए का power k minus two, B square plus S one कर देते हैं, या एक टर्म और ले लेते हैं, एक टर्म और ले लेते हैं। के सी थ्री, ए का power k minus three, B three, B का power three plus S one K C K, A का पावर जीरो, बी का पावर के, ये यूज किए। अब इसे हमें मल्टीप्लाई करना होगा। मल्टीप्लाई करके देखते हैं कि फाइनल रिजल्ट क्या आता है। क्या ये आरएचएस के बराबर आएगा? अगर आरएचएस के बराबर आएगा तो ये कथन सही है, द्विपद प्रमेय सही है। तो ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो के सी जीरो, ए का पावर के प्लस वन, ए का पावर ऑलवेज इंक्रीज करते जाएगा एक एक जगह पर। फिर ए से करेंगे तो के सी वन, ए का पावर के, बी का पावर वन, के सी टू, ए का power k minus one, B square plus K C three, A का power k minus two, B cube plus K C K, A हो जाएगा जीरो प्लस वन ए और बी का पावर के प्लस, अब बी से मल्टीप्लाई करेंगे हम इसे। अब बी का पावर इंक्रीज करेगा, के सी, के सी जीरो, ए का पावर के, बी का पावर वन, के सी वन, ए का power k minus one, B square, K C two, A का power k minus two, B cube plus K C three, A का power k minus three, B का power four plus S one K C K, A का पावर जीरो, बी का पावर के प्लस वन।
अब देखते हैं स्टूडेंट, इसके फर्स्ट टर्म को आप बाहर कर लें, के सी जीरो ए का पावर के प्लस वन बी का पावर जीरो। अब इसके सेकेंड टर्म को देखिए, ए का पावर के इंटू बी है, ए का पावर के इंटू बी है और यहां भी ए का पावर के इंटू बी है, कॉमन है तो आप कॉमन ले लीजिए। तो हमारे पास फाइनल आ गया K C one plus K C zero A का पावर के इंटू बी। इसका सेकेंड टर्म देखिए, के का पावर ए का पावर के माइनस वन और ए का power k minus one into B square, फिर दोनों में कॉमन है। तो फाइनल ए का पावर के माइनस वन, ए का power k minus one into B square common है, पहले हम बाद में कॉमन को लिखते हैं। इसमें के सी टू है प्लस के सी वन इंटू ए का power k minus one into B square. Next term में देखेंगे, ये हमारा फाइनली कॉमन है तो कॉमन ले लेंगे तो बच जाएगा हमारे पास के सी थ्री और प्लस के सी टू इंटू ए का power k minus two B cube. इसी प्रकार से एस ऑन चलता रहेगा और लास्ट में एक टर्म हमारा ये बच जाएगा के सी के ए का पावर जीरो बी का पावर के प्लस वन। अब देखिए हमारे पास कुछ फॉर्मूला भी कॉम्बिनेशन के थ्योरम में था। क्या था थ्योरम में कॉम्बिनेशन में, इसको आप ध्यान रखेंगे या यहीं लिखते हैं। एक तो फॉर्मूला हमारे पास था कि एन सी जीरो का वैल्यू वन होता है, एन सी जीरो का वैल्यू वन होता है, मतलब आप यहां से के सी जीरो है तो के सी जीरो का भी वैल्यू वन होगा। अगर आप के प्लस वन सी जीरो कर लेंगे उसकी भी वैल्यू वन होगा। उसी प्रकार से अगला था कि एन सी वन का भी, एन सी एन का भी जो वैल्यू होता है वो वन होता है, मतलब कि के सी के कर लेंगे तब भी one, k plus one C k plus one करेंगे तब भी वन। ये कॉम्बिनेशन से हम सॉल्व करके आपको बता रहे हैं। अब एक और फॉर्मूला था कॉम्बिनेशन का कि N C R plus N C R minus one equals to A N में एक इंक्रीज कर जाता है एन प्लस वन, और नीचे आर में जो बड़ा होता है उसको माने आर माइनस वन और आर जो बड़ा है वो आर को सेलेक्ट करेंगे। ये हमारा फॉर्मूला है। इस फॉर्मूला का प्रयोग आप यहां करें, जैसे आप के सी जीरो को हम लोग लिखते हैं के प्लस वन, चूंकि पावर के प्लस वन है तो के प्लस वन में चेंज करना है, तो इसे हम k plus one C zero, A का पावर के प्लस वन बी का पावर जीरो लिखते हैं।
यहाँ ऐड करेंगे इस थ्योरम से, n के पोजीशन पर k है और r के पोजीशन पर वन, r minus one के पोजीशन पर ज़ीरो है, तो फाइनल हमारे पास में ये आ जाएगा k plus one C R, R हमारे पास वन है, a का पावर k b। फिर यहाँ कंबाइंड करेंगे तो k plus one C two A का power k minus one B square. इसी प्रकार से एस ऑन और लास्ट वाला जो टर्म है उसे k plus one C k plus one लिख सकते हैं, यहाँ से लेते हैं इस सूत्र से, तो a का पावर जीरो और b का पावर k plus one हो गया। माने फाइनली हमारा आरएचएस स्टेबल हो गया, मतलब कि पीएन में के आरएचएस में n के पोजीशन पर k plus one रख देंगे तो ये रिजल्ट हमारा फाइनली मिल जाएगा। तो ये कहने का अर्थ है कि ये n के लिए, आप n के लिए स्टेटमेंट सही है, n बराबर k plus one के लिए स्टेटमेंट सही है, मतलब आप इसे कह सकते हैं कि p of k plus one is true, सत्य है। मतलब यह कथन n इक्वल टू वन के लिए सत्य है। अगर हम मान लेते हैं कि n इक्वल टू k के लिए कथन सत्य है तो यह कथन k प्लस वन के लिए भी सत्य है, इसलिए दिया गया कथन मतलब द्विपद प्रमेय जो है वो सत्य है। आप कह सकते हैं अतः दिया गया कथन सत्य है, दिया गया कथन सत्य है। इस प्रकार से यह साबित होता है द्विपद प्रमेय सत्य है। धन्यवाद।